CNET exam का क्या सिलेबस है, क्या paper pattern है, कैसे आपको तैयारी करनी है और कट ऑफ कितनी जाती है, ये चारों बातें आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे और पूरी आसानी से आपको समझ में आ जाएगा ये सभी बातें और आप अपना प्रिपरेशन अच्छे से कर पाओगे। तो इस वीडियो को ध्यान से देखो और सारी बातें समझ लो CNET के बारे में। Let's start. Hello everyone, welcome to Sparkup Classes, this is Suman Yadav. CNET का जो एग्जाम है वो आपका Atal Bihari Vajpayee medical university conduct कराती है और इसके थ्रू गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों ही कॉलेजेस में आप एडमिशन ले सकते हो। अगर आपको ऐसा शक है कि हम दूसरे बोर्ड से हैं, हम एडमिशन ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं, या फिर हम दूसरे स्टेट से हैं पर इसी स्टेट से हैं, हमारे पास डोमिसाइल नहीं है, तो इन सब कैटेगरी में हम एडमिशन ले सकते हैं या नहीं ले सकते गवर्नमेंट कॉलेज में, तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी ये वाली वीडियो बना रखी है, आप जाके देख लेना। क्लियर कट मैंने समझा दिया है कि कौन लोग एलिजिबल है कौन लोग नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि CNET जो एग्जाम है उसका paper pattern कैसा होता है, क्योंकि जब तक paper pattern नहीं जानेंगे, ये नहीं जानेंगे कि कितने नंबर का पेपर हो रहा है, तो हम कट ऑफ की बात कैसे करेंगे। ठीक है, तो paper pattern समझ लो। पेपर में टोटल 5 सेक्शन होते हैं। 5 में से आपका पहला होता है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, फिर होता है आपका इंग्लिश एंड जीके एक साथ होता है एक सेक्शन में। उसके बाद होता है आपका नर्सिंग एप्टीट्यूड। सबके 40-40 क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, फिजिक्स के 40, केमिस्ट्री के 40, बायोलॉजी के 40, जीके एंड इंग्लिश के मिला करके 40 क्वेश्चंस और 40 क्वेश्चंस आपके आते हैं नर्सिंग एप्टीट्यूड के। यानी टोटल 200 नंबर हैं और 200 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन का एक नंबर आपको मिलता है। और अच्छी बात तो ये है कि कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी आप चाहो तो तुक्का भी मार सकते हो। अगर आपको कोई सवाल नहीं आता तब भी आप तुक्का मार के आओ, कोई भी क्वेश्चन आपको छोड़ के आने की जरूरत नहीं है। ठीक है, कोई भी क्वेश्चन आपको छोड़ने की जरूरत नहीं है। टोटल 3 घंटे का टाइम मिलेगा आपको 200 क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। और मैं आपको सीरियसली बता रही हूँ, पेपर बहुत ज्यादा टफ इसका नहीं आता है, बहुत ज्यादा न्यूमेरिकल्स इसमें नहीं पूछे जाते हैं, सिंपल क्वेश्चंस होते हैं। आप नीट का पेपर अगर जानते हो तो नीट के कंपेयर में काफी इजी इसका पेपर होता है। ठीक है, सिलेबस की बात कर लेते हैं। इसमें क्लास 11th और 12th दोनों के फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी पूछे जाते हैं। पिछले वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि मेनली आप 12th prepare करो, मैंने ये नहीं कहा था कि आपका सिर्फ 12th ही आएगा। मैं आपको सजेशन दे रही थी बच्चों कि आपको पहले 12th prepare करना चाहिए, उसके बाद 11th पे जाना चाहिए। अभी मैं प्रिपरेशन की बात फिर से करूंगी, पर इतना जानो आप कि 11th और 12th दोनों का फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का सिलेबस आता है इसमें। ठीक है, और इंग्लिश, जीके और नर्सिंग एप्टीट्यूड का कोई स्पेसिफिक सिलेबस नहीं होता बच्चों। आपको क्या करना होता है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा इस पे क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है।
अभी मैं प्रिपरेशन वाले पार्ट में ये बताऊंगी, ठीक है। तो इतना मान के चलो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का पूरा सिलेबस आने वाला है 11th plus 12th। New NCERT या ओल्ड एनसीईआरटी ऐसा कहीं भी इंफॉर्मेशन बुलेटिन में मेंशन नहीं है। तो सबसे पहले मेरा सजेशन होगा कि आप न्यू एनसीईआरटी से सब कुछ तैयार कर लो, फिर टाइम बचता है तो ओल्ड एनसीईआरटी के जो चैप्टर छूटे छूटे हुए हैं आपके वो आप तैयार करना, टाइम बचता है तो, वरना आपको उस पर ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा मेरा सजेशन है आपके लिए, ओके। क्योंकि ऑफिशियली कहीं मेंशन नहीं है कि न्यू एनसीईआरटी से आएगा कि ओल्ड एनसीईआरटी से आएगा, ऐसा कहीं भी लिखा हुआ नहीं है, ठीक है। अच्छा, आगे बात कर लेते हैं कि अब आप तैयारी कैसे करोगे। तैयारी वाला पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखो, सबसे पहले चीज़ मैं आपको अपने हिसाब से बताती हूँ आपको कैसे तैयारी करना चाहिए। 14 जून को आपका पेपर है, अभी आपके पास काफ़ी टाइम है, आप आराम से प्रिपेयर कर सकते हो, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। आपने 12th अभी अभी पास आउट किया है तो 12th के ज़्यादातर चीज़ें आपके दिमाग में होंगी, तो सबसे पहले 12th वाला सिलेबस तैयार करो। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों का सबसे पहले 12th का सिलेबस तैयार करो। 12th का सिलेबस पहले वो चीज़ें तैयार करना जो आपको पहले से आती हैं, उनको एक बार रिवाइज करके उनको थोड़ा सॉलिड कर लो और उन पे क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लो। यूट्यूब पे भरे पड़े हैं बेटा क्वेश्चंस के वीडियोस, आपको सिर्फ सर्च करना होता है। सर्च जैसे ही करोगे आपके सामने वीडियोस आ जाएंगे कि CNET preparation के लिए मुझे ये वाला सब्जेक्ट प्रिपेयर करना है, तो आप वो सब्जेक्ट टाइप करके सर्च करोगे, आराम से आपके सामने वीडियोस आ जाएंगे। बच्चों, मैं आपको कोई चैनल सजेस्ट नहीं कर सकती क्योंकि आप लोग जानते होंगे, अगर आप लोग मेरी वीडियोस लगातार देख रहे हो तो आपको इतना तो पता चल गया होगा कि मैं कभी किसी चीज़ की एडवर्टाइजमेंट नहीं करती, ना मैं ना अनूप सर, हम लोग किसी चीज़ का एडवर्टाइजमेंट नहीं करते हैं, ना हमने अपना कोई कोर्स बनाया है एडवर्टाइजमेंट करने के लिए। हम लोग इस सब चक्करों में नहीं पड़ना चाहते। मैं सीधे सीधे आपको इन्फॉर्मेशन देती हूँ, जो आपके लिए ज़रूरी है वो बात बताती हूँ। मैं कोई बुक या कोई चैनल सजेस्ट आपको नहीं करूँगी, ओके। तरीका मैं आपको बता दूंगी आपको करना कैसे है। एनसीईआरटी के अलावा कुछ भी बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है, किसी बुक के झंझट में मत पड़ो, एनसीईआरटी बेस्ट है आपके लिए, क्लियर। और आपको जो क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है वो यूट्यूब के वीडियो से आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, एनफ है, क्योंकि इतने कम टाइम में आप एक बुक लेकर के कोई नहीं बैठ जाओगे तो आप तैयार नहीं कर पाओगे। आप सिंपली एनसीईआरटी अपनी पढ़ो और क्वेश्चन सॉल्व करो यूट्यूब से, ओके। एंड पर सब्जेक्ट को आपको तैयार करना पड़ेगा। अगर मान लो आप नर्सिंग एप्टीट्यूड छोड़ भी रहे हो क्योंकि वो थोड़ा सा टफ पार्ट है, लेकिन आप इंग्लिश और जीके जरूर तैयार करो अगर आप जनरल, ईडब्ल्यूएस या ओबीसी कैटेगरी से हो। क्योंकि मैं अगर कट ऑफ की बात करूं तो आपका कट ऑफ 130 प्लस ही जाता है, 130, 135 ऐसे आपके नंबर आते हैं तो आपको बढ़िया कॉलेज मिल जाता है, गवर्नमेंट कॉलेज। अगर इससे कम आते हैं तो फिर आप प्राइवेट कॉलेज के लिए एलिजिबल होते हो, जो कि आप चाहोगे नहीं, आप चाहोगे आपको गवर्नमेंट ही मिले। तो आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तो तैयार करनी ही पड़ेगी, साथ साथ में एटलीस्ट इंग्लिश और जीके के भी क्वेश्चंस आपको करने पड़ेंगे, तब जा करके आपके 130 प्लस आ पाएंगे।
क्योंकि अगर फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी की बात करें तो टोटल 120 क्वेश्चंस हैं, सभी कर डालोगे तब भी 120 मार्क्स ही आएंगे, ठीक है। इसलिए थोड़ा बहुत इंग्लिश और जीके भी तैयार करो। नर्सिंग एप्टीट्यूड अगर नहीं भी हो पा रहा है तो भी इंग्लिश और जीके तो तैयार करो, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करके, सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस करके इसे तैयार कर सकते हो, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो तो और अच्छा है, ठीक है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं कि आपका जो पेपर है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में आएगा इस बार। तो आप अगर हिंदी मीडियम डाल रहे हो ना, अगर आप फॉर्म भरते वक्त हिंदी मीडियम डाल रहे हो तो आपका पेपर हिंदी इंग्लिश दोनों में आएगा, यानी आपके लिए डबल फायदा है। जो चीज़ें आपको हिंदी में समझ में नहीं आ रही हैं आप उसका इंग्लिश वर्ड भी देख सकते हो। तो अगर आप हिंदी मीडियम से हो तो पक्का है हिंदी मीडियम पेपर डालो, आराम से सॉल्व करके आओ। और ऐसा मत सोचना कि हिंदी मीडियम वालों को कम तवज्जो दी जाएगी या उनकी कट ऑफ ज़्यादा ली जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होता है। मीडियम से कट ऑफ का या सिलेक्शन का कोई लेना देना नहीं होता है। आप जितना सही करोगे उतने उस हिसाब से आपको मार्क्स मिलेगा। इसमें कहीं भी इंग्लिश वालों को ज़्यादा प्रेफरेंस या हिंदी वालों को कम प्रेफरेंस, ऐसा कहीं भी नहीं होता है, ठीक है। और पेपर आपका ऑफलाइन होगा, यानी कि कंप्यूटर पे नहीं होगा, ऑफलाइन पेपर आपको देना है, ओके। तो ये सारी बातें हो गई। SC ST के लिए भी कट ऑफ मैं बता देती हूँ। जनरल के लिए तो होता है 130 प्लस, 135 तक आप मान के चलो, क्योंकि कंपटीशन हर साल कुछ ना कुछ इंक्रीज हो जा रहा है। 135 तक आप मान के चलो, 200 में से 135 मार्क्स आप ले आते हो तो आपको आसानी से गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा, ओके। नेक्स्ट, अगर आप SC ST OBC हो तो आप 100 नंबर या 90 नंबर तक भी ला देते हो ना, not OBC, SC ST PWD अगर आप हो तो आप 100 या 90 नंबर तक ला देते हो तब भी आपके सिलेक्शन के अच्छे चांसेस होते हैं, ओके। और भी कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो आप ज़रूर मुझे कमेंट्स में लिख करके बताओ इस एग्जाम से रिलेटेड, मैं उस पर जल्द ही वीडियो बनाने की कोशिश करूंगी। अगर आप चाहते हो कि मैं कॉलेज लिस्ट पे वीडियो बनाऊं कि कौन कौन से कॉलेजेस इसके अंदर में हैं तो बहुत सारे कॉलेज, लेकिन गवर्नमेंट कौन कौन से हैं एटलीस्ट वो मैं आपको वीडियो के थ्रू प्रोवाइड कर सकती हूँ, ओके। तो आप इससे रिलेटेड कमेंट करना अगर आपको वीडियो चाहिए हो। और एक वीडियो मैं आपको रिकमेंड करूंगी देखने के लिए, अगर आप पैरामेडिकल से रिलेटेड इंटरेस्ट रखते हो तो पैरामेडिकल का भी form Atal Bihari Vajpayee medical university release करती है, सीपेट। सीपेट का वीडियो मैं लास्ट में अटैच कर रही हूँ, आप लोग उसे जाके देख सकते हो, okay. This is all about the video. Thank you so much for watching. Bye, take care.